Shashi Kanta ki rasoi में आपका स्वागत है। देखिए आज देखिए मैं क्या लेके आई हूँ, एक नई recipe पानी पूरी या golgappa इसको ये। तो देखिए ये कैसे बनाया है पूरी, मैंने पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि ये किस तरह से मैंने इसको बनाया है। साथ में पानी भी बनाया है और पानी पूरी भी बनाया है, उसका golgappa भी बनाया है। तो देखिए मैंने 1 लीटर पानी ले लिया है, आप आरओ का पानी ले लीजिए। और इसमें मैं ये काला नमक डाल रही हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। वैसे तो मैंने एक डेढ़ चम्मच करीब डाला है, आप 1 लीटर में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए। और ये मैंने Jaljeera powder जो मार्केट में मिलता है ना, वो डाल दिया है एक डेढ़ चम्मच के करीब। तो इससे क्या था, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इधर मैंने भुना हुआ जीरा घर में ही भुना था, वो जीरा भून के पीस लिया, वो डाल दिया इसमें। देखिए ये, ये इस तरह से मैं पानी कैसे बनाते हैं देखिए। ये देखिए मैंने क्या लिया है, पुदीना लिया है, कच्चा आम लिया है और हरी मिर्च लिया और थोड़ा नमक डाला है। और ये मैंने पीस के रख लिया। इसको इसमें मिक्स कर देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग जितनी आपको लगे कि कितना तीखा पानी बनाना है उस हिसाब से इसको डाल लीजिए इसमें। और इसको इस बाद इसमें मैं इसमें अब इसमें लेमन डालूँगी। पहले मिक्स कर लेते हैं इसको। देखिए इसको मैंने मिक्स करते हैं इसको। और अब इसमें lemon juice डालेंगे। तो मैंने 2 नींबू का रस निकाला था, तो करीब 2 चम्मच के करीब हो गया था वो। तो मैं इस तरह से करके इसमें नींबू का रस डाल दे रही हूँ। ये देखिए मैंने 2 नींबू लिया था तो 2 चम्मच मेरा निकल गया था, तो उतना मैंने डाल दिया। बाकी और आपको खट्टा कर रखना है तो आप थोड़ी सी इसमें खटाई भी डाल दीजिए। तो मैंने इसमें थोड़ी सी खटाई भी डाल दी है। और देखिए अब ये बहुत अच्छा बन गया है। इधर मैंने मटर लिया क्योंकि मैं मटर फिल करूँगी उसके अंदर, तो इसको मटर को मैंने 6-7 घंटे भिगो दिया था और साफ़ कर लिया है। और इस और इसको बॉईल करेंगे हम इसको। तो देखिए ये सूखी मटर है, मार्केट में मिलती है इस तरह पैकेट। तो अब इसमें 1 गिलास के करीब पानी डालेंगे, बस मटर डूब जाए इतना ही पानी मुझे डालना, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। ये देखिए, देखिए मैंने ज़्यादा पानी नहीं डाला। उसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल लीजिए। तो करीब छोटा एक चम्मच मैंने नमक डाला है इसमें, ये देखिए। और थोड़ी सी इसमें आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें हल्दी डाल दिया है, बस, और कुछ नहीं डाला इसमें। और इसको मिक्स करके और इसको बंद कर देते हैं और चार पाँच सीटी आने तक इसको करते हैं। तो इसके बाद देखिए जब मैंने खोला तो देखिए अच्छे से ये मैश हो गई, कुछ ज़्यादा ही मैश हो गई थी। तो कोई बात नहीं, तो ड्राई कर लेंगे अभी हम, उसको फिल कर देते हैं। आलू भी भर सकते हैं आप और वो भी भर सकते हैं आप। देखिए पूरी बनाने के लिए, गोलगप्पे बनाने के लिए मैंने 1 कप गेहूं का आटा लिया है, ये देखिए। और इसी नाप का 1 कप में सूजी भी लूँगी। तो 1 कप गेहूं का आटा और 1 कप सूजी। तो सूजी मेरी पतली है, अगर मोटी हो थोड़ा पीस लीजिएगा। तो ये मैंने इसमें मिक्स करूँगी। और इसमें ये देखिए ये सूजी है और मेरी तो बहुत महीन है, आपकी अगर मोटी हो तो मिक्सी में पीस सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था मैंने, ये देखिए इसी में थोड़ा सा नमक डाल दिया था। और नमक डालने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका एक डो तैयार किया था। जैसे मैं पूड़ी का बनाते हैं ना हम लोग, उतना टाइट हमको डो रखना है। देखिए ये मैंने इस तरह से डो बना लिया और इसको पूड़ी की तरह जो आटा जैसे करते हैं बिल्कुल वैसे ही इसको करा और खुल लेकिन इसको मसलते बहुत ज़्यादा देर तक हैं। तो इस तरह से देखिए ये हम इसको, हमने ये डो तैयार कर लिया ये हमने इसको, और अब हम इसको गीले कपड़े से इसको ढक के रख देंगे बीस मिनट के लिए, जैसे सूजी और आटा आपस में फूल जाएं और एक अच्छा सा हमारा तैयार हो जाए। बीस मिनट बाद देखिए आटा हमारा काफ़ी अच्छा और मुलायम हो गया है। अब मैं इसमें हल्का सा हाथ में ऑयल का तेल थोड़ा सा हाथ में लगा लीजिए और उससे इसको आटे को खूब मसलिए, कम से कम पाँच मिनट तक मैंने इसको मसला। जितना मसलेंगे उतने ही अच्छे ये बनते हैं। ज़्यादा तेल नहीं लगाना हमको, बस हाथ में लगाना है इसमें। और इस तरह से देखिए मसल के, ये देखिए, और इस तरह से मैं इसकी अब छोटी-छोटी ये काटेंगे, ये इस तरह की छोटी-छोटी, आप बिल्कुल जैसे पानी पूरी होती है ना छोटी-छोटी, उतनी ही छोटी बन, बनाइएगा, और ना मोटी ना पतली, पतली ही रहेगी तो ज़्यादा सही रहता है। और ये देखिए सब एक साइज़ के काट लिए मैंने, और इस तरह से मैंने सब थोड़ी-थोड़ी करके एक प्लेट में मैंने रख लिया था, ऊपर से कपड़ा डाल दिया था। तो जब भी आप बनाएं या तो पॉलीथीन के ऊपर रखें, ऊपर से कपड़ा ढक दीजिए, मतलब सूखनी नहीं चाहिए वो। तो ये देखिए अब मैं थोड़ी-थोड़ी करके आपको दिखा रही हूँ, ये इस तरह से मैं बेलती जाऊँगी। और इधर देखिए मैंने क्या किया था कि cooking oil डाल दिया था कढ़ाई में, और एक डाल के देखा था कि सही बना है कि नहीं, तो देखिए बिल्कुल सही बन गया। बाकी मैंने सब प्लेट में बना के रख लिया, और पूरा दिखाती तो वीडियो लॉन्ग हो जाता, तो मैंने सब प्लेट में बना के रख लिया, ऊपर से कपड़ा ढक दिया था। तो अब इसमें एक एक करके फ्लेम को तेज़ रखिएगा, और उसके बाद जब वो फूल जाए तब आप थोड़ा सा मीडियम कर लीजिए। तो ये देखिए ये मैंने फ्लेम को पहले तेज़ रखा है और फिर मीडियम किया है। तो देखिए काफ़ी अच्छी फूल रही हैं। देखिए ये एक दो तो सभी की ख़राब हो जाती हैं, तो देखिए एक दो नहीं भी फूली हैं, तो पर देखिए बाकी सब बहुत अच्छी बनी है। ये देखिए, और ये बहुत समय तक सौगी नहीं होती हैं बिल्कुल। मैंने तो रात में भी बच गई तो भी पन्नी में बांध के रख दीजिए तो सवेरे तक भी वो सौगी नहीं हुई, इतनी अच्छी टेस्टी बनी थी, बिल्कुल करारी रही, जैसी की तैसी थी वैसे ही रही। ये देखिए ये मैंने और डाल दिया इसमें, ये देखिए सारी इसमें फूल गई हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया। तो पहले तेज़ आंच में डालिए और फिर इसको मीडियम करके धीरे धीरे इसको सेक लीजिए, तो इससे बहुत करारी हो जाती है। ये देखिए, और एक बार की में कढ़ाई में जितनी तीन चार आए उतनी डालिए। ये देखिए हमारी बन गई है। इस तरह मैंने अपनी करके एक एक करके निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी बनी है, फूली फूली सी पानी पूरी हमारी। ये देखिए, और ये देखिए सारी मैं इस तरह अपनी निकाल दे रही हूँ। ये ये देखिए है ना कितनी अच्छी। और अब आपको ये देखिए, आपको इसमें तोड़ के दिखाती हूँ कि कितनी करारी है ये। ये देखिए दोनों साइड से बढ़िया सिकी हुई है और बहुत ही करारी बनी थी ये। और जो बच गई रखी वो भी बहुत सही थी, मॉर्निंग तक भी रखी रही। ये देखिए, ये देखिए करारी है, देखिए कितनी, ये देखिए टूटने से कितनी से टूट रही है अच्छे से। तो अब मैं इसको बनाकर भी दिखाती हूँ कि इसको हम कैसे तैयार करेंगे। तो ये घर में ही बनाइए और बाज़ार से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप घर में बनाएं तो इसमें हाइजीनिक भी रहेगा, हेल्दी भी रहेगा। तो ये पानी है, इसमें मैंने थोड़ी सी बूंदी डाल दी है, आपको अच्छी लगे तो आप डालिए, आपको ना अच्छी लगे तो आप ना डालिए। इसे दही भी मैंने रखा हुआ फेंट के, और इमली की सौंठ है जो कि मेरी एक recipe पड़ी हुई है मेरे चैनल पे, आप उसे देख के बना सकते हैं। ये हमारी मटर है, ड्राई मटर, और ये है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको कैसे बना के हम खाएँ। तो देखिए मैंने एक ले लिया, बीच में से तोड़ दिया है और इसमें थोड़ा सा पहले मटर फिल किया। अब इसमें थोड़ा सा पानी, ये वाला जो हमने Jaljeera वाला पानी बनाया है, ये इसमें डाल देंगे। ये देखिए इस तरह। और इसमें थोड़ी सी अगर आपको इच्छा करे तो सौंठ भी डाल दीजिए। तो इसकी recipe आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी सौंठ की। और ये देखिए ये कितनी बढ़िया बनी थी, माउथ वाटरिंग, देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। और ज़रूर बनाइएगा इसको। और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है ये, और पसंद आएगा। ये देखिए आ रहा ना मुंह में पानी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा। Thanks for watching.